कौन कहता है भारत से जातिवाद खत्म हो गया? आज भी दलितों को शव यात्रा नहीं निकालने देते सवर्ण। बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर Akash Anand का इस पर बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, मैं हूं engineer sneha और आप देख रहे हैं the think. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। हमारी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। आपको बता दें कि बिहार के छपरा से बड़ी खबर आई है। एक dalit की, dalit के मौत हो जाने के बाद उसके शव यात्रा निकालने को लेकर सवर्णों ने रास्ता रोक दिया। घंटों तक वह शव रास्ते में ही अटका पड़ा रहा और dalit, उस शव यात्रा को निकालने के, नहीं निकालने के लिए सवर्णों ने पहल की। इस बात को लेकर बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर Akash Anand इनका बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा है कि एक व्यक्ति की मौत हो गई, उसके शव को ले जाने का रास्ता नहीं दिया। मतलब नफरत देखिए किस हद तक है कि किसी की मौत पर भी जातीय भेदभाव किया जाता है। कांग्रेस, भाजपा, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल कोई भी हो, सब दलितों पर अत्याचार जब होते हैं तो चुप्पी साध लेते हैं। इस खोखले समाज को बदलना होगा। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर 1936 में कहते हैं कि जाति वह राक्षस है जो आपकी आर्थिक और राजनीतिक उन्नति नहीं करने देता। आप, आपका पीछा यह जाति, जाति नाम का राक्षस बिल्कुल भी नहीं छोड़ता। आपको, अगर आपको विकास करना है, राजनीतिक विकास आप चाहते हैं और आर्थिक विकास आप चाहते हैं, सामाजिक बदलाव अगर आप चाहते हैं, तो आपको जाति के राक्षस को खत्म करना होगा, आपको जाति को नष्ट करना होगा। और यह बात डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के कहने के बाद भी इस देश के अंदर 70 साल आज़ादी हो जाते हैं, लेकिन यह जाति नाम से ही उत्पीड़न, जाति के आधार पर उत्पीड़न आज भी पाए जाते हैं। बिहार में पाए जाते हैं, छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश के अंदर, महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, uttar pradesh, देश के हर कोने में जाति के आधार पर उत्पीड़न आज भी हो रहे हैं। भाजपा की सरकार में इसकी तादाद बढ़ गई है। ऐसा नहीं है कि कांग्रेस की सरकार में नहीं होते थे। और इसीलिए राष्ट्र, जो बहुजन समाज पार्टी के Akash Anand हैं, इन्होंने कांग्रेस, भाजपा और समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल इसे भी अपने निशाने पर लिया है। बा-, बाबा साहब अंबेडकर के हिसाब से इस देश के अंदर जाति को खत्म करना होगा। जाति को खत्म करने के लिए आंदोलन चलाने होंगे। बहुजन समाज को इस बात से, अ, समझ लेनी चाहिए, समझ लेनी चाहिए, इस बात से सीख लेनी चाहिए कि हम ज-, अगर संगठित नहीं होते हैं, अपनी अपनी जाति को छोड़कर अगर हम संगठित नहीं होते हैं, तो हमारे ऊपर इसी प्रकार के अन्याय अत्याचार बढ़ते ही रहेंगे।
अगर आप संगठित हो जाते हैं तो इस देश का सवर्ण आप पर अन्याय अत्याचार करने के लिए, आपके शव रोकने के लिए डरेगा। अगर बहुजन समाज एकत्रित हो जाता है, संगठित हो जाता है, तो किसी भी सवर्ण की जो खुद को दबंग कहते हैं उनकी आपके शव को रोकने की हिम्मत नहीं होगी। इस संदर्भ में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। बने रहे the think पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।